ऐसे लगता है कि छेना बनाना बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
लेकिन
छेना बनाना बहुत ही आसान है।
अगर
अगर आप लोग सोच रहे हैं कुछ मीठा खाने के लिए तो चलिए एक बार बनाइए मेरे तरीके से ये छेने। 12 से 15 मिनट से ज़्यादा नहीं लगते इसको बनने में। Milk को मैंने पहले ही फाड़ लिया था, इसलिए मैंने दिखा नहीं पाई। और आप लोग विनेगर या लेमन की हेल्प से आप लोग दूध को फाड़ सकते हैं।
Milk
जो है अच्छी तरह से फट चुका है। एक कॉटन का कपड़ा लेंगे इस तरह से और इसे स्टेन कर लेंगे सारा छेना। और सच बता रही हूँ, बहुत बहुत आसान है छेना बनाना। और फिर इसे पानी से इस तरह धो लेंगे ताकि इसका सारा विनेगर अच्छी तरह से निकल जाए। और इस तरह से इसे कस के दबाना ताकि इसका सारा पानी निकल जाए। आप लोग वाटर से अच्छी तरह से इसे वॉश कीजिएगा ताकि आपने जो विनेगर या लेमन जो भी डाला हो वो अच्छी तरह से निकल जाए। ये जो फटा हुआ Milk को या छेना को जो है, इसको अच्छी तरह से हाथों की हेल्प से मसलना है ताकि इसमें छोटे छोटे जो क्रम्स होते हैं वो भी ना रहें। और जितनी अच्छी तरह से आप इसे हाथों से मसलेंगे ना, उतने ही अच्छे हमारे छेने बनेंगे।
अगर
अगर हो सके तो 15 से 20 मिनट तक इसे रेस्ट ले लेकर इस तरह से हाथों से मसल लें अच्छी तरह से और फिर इस तरह से छोटी छोटी गोलियां बना लें। आप लोग को जिस साइज़ के रसगुल्ले खाने हो छेने, उस साइज़ का बनाइए। मैंने ज़्यादा बड़े नहीं बनाए, मुझे ज़्यादा बड़े नहीं खाने थे, मैंने उसी साइज़ का ही बनाया है। एक एक करके इस तरह से अच्छे से गोल गोल बना लीजिए हाथ की हेल्प से। और मैंने सारे गोल गोल इस तरह छेने तैयार कर लिए हैं, आप लोग देख सकते हैं। देखने में कितने सुंदर लग रहे हैं, खाने में उससे ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। एक दूसरा पैन लेना है, फिर उसमें पानी डालना है। पानी अपने हिसाब से रख सकते हैं। मैंने इसमें एक गिलास वाटर लिया है और एक कटोरी चीनी डाला है। आप मीठा अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, आप जितना मीठा खाते हो उस हिसाब से आप चाशनी में मीठा डालिए। हम ज़्यादा मीठा नहीं खाते इसलिए मैंने कम डाला है। और चाशनी जब अच्छी तरह से खौल जाए, मतलब बहुत ही अच्छी तरह से चाशनी खौलने के बाद हमें एक एक करके सारे छेने डाल देने हैं। और देखिए, देखते ही देखते आधा प्रोसेस हमारा हो चुका है। और इसे अब हम कवर कर देंगे और पूरी तरह से कवर नहीं करना, इतना सा मैंने खुला छोड़ दिया, आप लोग देख सकते हैं। और जब अच्छी तरह से ये खौल जाए, देखिए जब ये खौल जाएंगे ना तो ज़्यादा फ्लफ़ी हो जाएंगे, मतलब इनका साइज़ जितना था उससे डबल हो जाएगा। पाँच से सात मिनट इसे ओपन करके कुक करना है। अब मैं गैस इसका बंद कर रही हूँ क्योंकि हमारे रसगुल्ले अब रेडी हैं, है ना। देखते देखते हमारे छेने तैयार हैं। ऊपर से डाले इलायची पाउडर। इलायची पाउडर आप चाशनी में भी ऐड कर सकते थे। अगर आप लोग ने एक बार भी अभी तक भी छेने बना के ट्राई नहीं किया है घर पे तो एक बार जरूर बनाएं। और मेरी नई वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching, bye bye.